जोंक जो होते हैं ना, एंटीसेप्टिक होते हैं सब, वो अपने मुंह से कुछ एंटीसेप्टिक छिड़कते हैं, जिस वजह से आपका वो जगह सुन्न हो जाता है और सुन्न होकर वो शरीर के अंदर घुस जाते हैं, खून चूसने लगते हैं सब वहाँ पे। उसे जो खून चूसुआ होता है सब जोंक, रक्त पिपासु कहा जाता है, खून चूसुआ। तो जोंक कैसा होता है? खून चूसुआ होता है सब। तो इसके लिए एक इलाज भी होता है। जो लड़कियां होती हैं सब ना, उनको अपना शरीर, अपना चेहरा ना एकदम भभका के रखना है एलईडी बल्ब की तरह। लेकिन कभी-कभी भगवान उनसे नाइंसाफ़ी कर देता है, पिंपल्स निकाल देता है। और कुछ कुछ महिलाओं को तो पिंपल्स कटहल की तरह निकल जाता है, समझे में नहीं आता उनका चेहरा है या कटहल है। तो उसके लिए हम लोग एनिलीडा का यूज करेंगे, जोंक का। उसे लीच थेरेपी कहा जाता है। क्या किया जाता है कि कटोरा में जोंक ले आते हैं सब, मुँह पे उतार देते हैं सब। जोंकवा जो होता है ना, पिंपल्सवा को देखता है तो हवा हवा खा जाता है, हवा के समझते हैं भूखाइले रहता है, हड़हड़ा के खा जाता है, पूरा मवाद वगैरह पी जाता है, खून चूस के पी जाता है, कहता है हाँ कितना टेस्टी है, मतलब पिंपल्स वगैरह में पकल पकल मवाद रहता है, पी जाता है। और इनकी खासियत क्या होती है, इन इन जोंक का थूक लार्वा जहां लगेगा वो एंटीसेप्टिक का काम करते हैं, फिर वहां कुछ नहीं होता है। तो उससे जाकर चुसवा लीजिएगा लोग ना लीच थेरेपी करके, तो फिर पिंपल्स वगैरह नहीं निकलेगा। ये देसी इलाज है, हमारे यहाँ आयुर्वेद के समय ये चीज़ बहुत प्रचलन थी, लेकिन मल्टीनेशनल कंपनी आए सब तो नो स्कार्प, हाई क्रीम, how cream लगाओ ससुरा, क्रीम क्रीम तो कहीं का हद हो जाता है क्रीम लगाने के लिए। हम एक रिलेटिव के यहाँ गए थे, तो नहाने गए तो हम पूछे भैया सा, साबुन उबुन है? हम लोग तो घड़ी साबुन से नहा लेते हैं, सर्फ एक्सेल कोनो मिल जाए, तो कह रहा उसी में होगा। अरे जो साबुन के लिए वहाँ पाँच छः गो चीज़ था, समझे में नहीं आ रहा था ये है कौन चीज़, कोनो फेस वॉश, कोनो हैंड वॉश, कोनो बॉडी वॉश, कोनो शैम्पू, कोनो कंडीशन, मैंने दुकान लगा दिया था दूसरा बाथरूम को। वो हमको पढ़ पढ़ के नहाना पड़ा, ऐसे चोरा इन्ने का उन्ने लगा देंगे, कहीं यहीं में कोनो हार्पिक होगा तो दहिए पे फेंक लेंगे। ये सब कांड करता है। हमारे यहाँ लीच थेरेपी हुआ करती थी। तो हम लोग के वक्त में आखिर स्वामी दयानंद सरस्वती ने क्यों कहा था कि वेदों की ओर लौटे? हमारे यहाँ आयुर्वेद था, अथर्ववेद था, ये सब बहुत पहले से थे सब। तो ये लीच थेरेपी आप समझ गए।